जब भी हल्दी के पानी में हम कोई भी बेस डालते हैं तो इसका रंग लाल हो जाता है। फिर से एसिड मिलाते हैं तो इसके इफेक्ट को खत्म कर देता है और सॉल्यूशन का रंग पहले की तरह हल्दी जैसा हो जाता है। Neutralization बोला जाता है। और जिस रिएक्शन से एक दूसरे के इफेक्ट को खत्म कर देते हैं उसको Neutralization reaction बोला जाता है और जो सॉल्यूशन बना है उसको न्यूट्रलाइज्ड सॉल्यूशन बोला जाता है।
Hello students, welcome to my channel. आज हम फिर से क्लास टेंथ का चैप्टर नंबर टू पढ़ेंगे और इसमें हम ये वाला टॉपिक पढ़ेंगे, यहाँ से Neutralization, यहाँ से शुरू होता है जो कि Neutralization. इससे पहले हमने पढ़ा था कि एसिड्स क्या होते हैं, बेसिस क्या होते हैं, strong acids, strong bases, weak acids, weak bases, ये सब पढ़ा था। और थोड़ा सा पढ़ा था कि Neutralization के बारे में कि Neutralization क्या होता है। अब हम डिटेल में पढ़ते हैं और अच्छी तरह समझते हैं Neutralization reaction और Neutralization Process क्या होता है। तो देखिए यहाँ से ये क्वेश्चन आया था कि जब हमें एसिडिटी हो जाती है तो हम लेमन जूस पीते हैं या विनेगर पीते हैं या फिर बेकिंग सोडा सॉल्यूशन पीते हैं। तो मेरा जवाब था कि बेकिंग सोडा सॉल्यूशन पीते हैं। तो ऐसा क्यों, लेमन जूस क्यों नहीं पीते या फिर विनेगर क्यों नहीं पीते? जब भी हमें एसिडिटी होती है तो हम लेमन जूस या फिर विनेगर क्यों नहीं पीते, बेकिंग सोडा सॉल्यूशन क्यों पीते हैं? बेकिंग सोडा की ऐसी क्या खासियत होती है जिसके कारण हम बेकिंग सोडा चूज करते हैं और विनेगर और लेमन जूस को चूज नहीं करते हैं? Surely you must have used, देखिए ये है इसका आंसर ये है कि you must have used your knowledge about the ability of acids and bases to nullify each other's effect. कि हम जानते हैं या अगर नहीं जानते तो अभी मैं बता देती हूँ कि जो एसिड्स और बेसिस जो होते हैं वे जब मिक्स किए जाते हैं तो वे एक दूसरे के इफ़ेक्ट को नलीफाई कर देते हैं, न्यूट्रलाइज कर देते हैं, मतलब एक दूसरे के इफ़ेक्ट को ख़त्म कर देते हैं। जब एसिड्स और बेसिस को मिक्स किया जाता है, मान लीजिए एक एसिड है और उसमें बेस मिक्स किया जाता है, तो जो रिजल्ट निकलेगा वो बनेगा सॉल्ट और वाटर। और जो सॉल्ट होता है वो भी न्यूट्रल होता है और वाटर होता है वो भी न्यूट्रल होता है। इसका मतलब कि जब एसिड में बेस मिलाया जाता है या फिर बेस में एसिड मिलाया जाता है तो जो कंपाउंड बनता है वो बनता है सॉल्ट और वाटर। और देखिए वाटर न्यूट्रल होता है, ना एसिड होता है ना बेस होता है, और सॉल्ट भी न्यूट्रल होता है, ना एसिड होता है ना बेस। लेकिन ये जो एसिड और बेस ये इस हिसाब से मिलाने होते हैं, अगर एसिड स्ट्रॉन्ग है तो उसमें बेस भी उसी के हिसाब से मिलाना पड़ेगा। ऐसे नहीं कि एसिड काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और बेस वीक है तो फिर न्यूट्रल सॉल्यूशन बनेगा, ऐसा नहीं है। इसको हम डिटेल में पढ़ते हैं। Recall how we tested sour and bitter substances without tasting them. तो देखिए ये जो है ये तो आ जाएगा ये वाला पोर्शन, ये वाला जो टॉपिक है, ये वाला, ये है इंडिकेटर्स। इंडिकेटर्स जब हम पढ़ेंगे तब हम इसको पढ़ेंगे डिटेल में। अब हम पढ़ते हैं Neutralization. तो Neutralization reaction वो होती है जो एसिड्स और बेसिस के बीच में होती है। एसिड्स प्लस बेस तो न्यूट्रल सॉल्यूशन बनता है, तो इस रिएक्शन को बोलते हैं Neutralization reaction और इस प्रोसेस को बोलते हैं Neutralization. तो यहाँ से हम समझते हैं कि Neutralization क्या होता है। When an acidic solution is mixed with a basic solution, जब एक एसिडिक सॉल्यूशन बेसिक सॉल्यूशन के साथ मिक्स किया जाता है, both the solutions neutralize the effect of each other. तो दोनों सॉल्यूशंस एक दूसरे के इफेक्ट को न्यूट्रलाइज कर देते हैं, एक दूसरे के इफेक्ट को ख़त्म कर देते हैं या फिर न्यूट्रल कर देते हैं। When an acid solution and a base solution are mixed in suitable amounts, सही सही अमाउंट में अगर एसिड्स और बेसिस को मिलाया जाए, किसी भी एक एसिड और एक बेस को सूटेबल अमाउंट में मिलाया जाए, तो both the acidic nature of acid and the basic nature of base are destroyed. तो जो एसिड का एसिडिक नेचर और बेस का बेसिक नेचर, एसिड का एसिडिक नेचर और बेस का बेसिक नेचर डिस्ट्रॉय हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। एसिड का जो एसिडिक नेचर है, जैसे एसिड खट्टा होता है और जो भी उसके इफ़ेक्ट होते हैं, और बेसिक जो मीडियम बेस जो होता है उसका जो बेसिक नेचर होता है, वो दोनों ख़त्म हो जाते हैं जब इन दोनों को एक साथ मिलाया जाता है। The resulting solution is neither acidic nor basic. तो जो सॉल्यूशन जो बनता है एसिड और बेस को मिलाने के बाद जो सॉल्यूशन बनता है वो ना तो एसिडिक होता है और ना ही बेसिक होता है, जब सूटेबल अमाउंट्स में मिलाया जाता है तब। मतलब जितना एसिड अगर स्ट्रॉन्ग है उतना ही बेस भी स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, और अगर एसिड स्ट्रॉन्ग है बेस वीक है तो वीक जो बेस है उसको ज़्यादा मिलाना पड़ेगा जब तक कि जो स्ट्रॉन्ग एसिड है उसका इफेक्ट ख़त्म ना हो जाए। तो जो सॉल्यूशन बनता है वो ना तो एसिडिक रहता है और ना ही वो बेसिक रहता है। तो ये क्यों हो जाता है? क्योंकि दोनों न्यूट्रलाइज हो जाते हैं, वो ना एसिडिक रहते ना बेसिक रहते हैं, वो न्यूट्रलाइज हो जाते हैं। तो इसको बोलते हैं neutralization. When an acid solution and a base solution are mixed in suitable amounts, They nullify effects of each other, that process is called neutralization. और उन दोनों के बीच में जो रिएक्शन होती है उसको बोलते हैं Neutralization reaction. और ये Neutralization क्यों होता है? क्योंकि दोनों के बीच में रिएक्शन होती है और दोनों के बीच में जो रिएक्शन होती है उसको बोलते हैं neutralization reaction. What do you observe? जब Neutralization reaction होता है तो हम अगर टेस्ट ट्यूब को टच करके देखते हैं, मतलब एक टेस्ट ट्यूब लेंगे, उसमें हम एसिड डालेंगे और बेस डालेंगे और उसमें बेस मिक्स करेंगे और फिर उस टेस्ट ट्यूब को अगर टच करेंगे इमीडिएटली आफ्टर Neutralization, तो हम फिर क्या ऑब्जर्व करते हैं? तो हम ऑब्जर्व करते हैं कि उसमें हीट प्रोड्यूस होती है, मतलब जो टेस्ट ट्यूब है वो गर्म हो जाती है। तो इसका मतलब जब Neutralization reaction होती है तो हमेशा ही हीट प्रोड्यूस होती है, हीट निकलती है। The evolved heat raises the temperature of the reaction mixture. और इससे जो एसिड और बेस में जो रिएक्शन हुई थी उस रिएक्शन मिक्सचर का टेम्परेचर बढ़ जाता है। तो Neutralization में हीट भी प्रोड्यूस होती है और मिक्सचर का टेम्परेचर बढ़ जाता है। इन Neutralization, Neutralization में एक और नया सब्सटेंस भी बनता है जिसे कहते हैं सॉल्ट। जब एसिड और बेस को मिलाया जाता है तो सॉल्ट भी बनता है। सॉल्ट जो है अगर एसिड और बेस को सूटेबल अमाउंट में मिलाया जाए तो वो न्यूट्रल होता है, इसलिए इसे Neutralization reaction बोला जाता है। लेकिन अगर एसिड ज़्यादा मिलाया जाता है, बेस कम रह जाता है, तो सॉल्ट में बी एसिडिक। और अगर एसिड कम होता है और बेस ज़्यादा होता है तो सॉल्ट जो है वो may be basic, salt basic रह सकता है। और अगर दोनों को सूटेबल अमाउंट में मिलाया जाए, बराबर अमाउंट में, मतलब अगर एसिड, अ, स्ट्रॉन्ग है तो स्ट्रॉन्ग बेस मिलाया जाए, या फिर एसिड वीक है तो बेस वीक मिलाया जाए, तो फिर जो सॉल्ट बनेगा वो न्यूट्रल बनेगा। Thus neutralization reaction can be defined as follows. तो इस तरह से Neutralization को, Neutralization reaction को इस तरह से डिफाइन किया जा सकता है। The reaction between an acid and a base is known as neutralization. Salt and water are produced in this process with the evolution of heat. Acid और बेस, बेस के बीच में रिएक्शन होती है, वो होती है Neutralization reaction, और ये पूरी प्रोसेस होती है Neutralization Process, और इसमें सॉल्ट एंड वाटर बनता है और उसके साथ साथ हीट भी इवॉल्व होती है। Acid plus base, salt plus water plus heat.
The following reaction is an example. जैसे कि मान लीजिए हाइड्रोक्लोरिक एसिड लेते हैं और सोडियम हाइड्रोक्साइड लेते हैं तो ये बनता है सोडियम क्लोराइड जो कि सॉल्ट है, और ये बनता है वाटर प्लस हीट भी इवॉल्व होती है। तो यहाँ से हम पढ़ते हैं कि Neutralization reaction में एसिड और बेस एक दूसरे को नलीफाई कैसे करते हैं। ऐसा क्या होता है कि Neutralization में एसिड और बेस एक दूसरे के इफ़ेक्ट को ख़त्म कर देते हैं। जो सॉल्यूशन बनता है वो ना तो एसिडिक रहता है ना ही बेसिक रहता है। तो ऐसा क्या होता है जब Neutralization होता है? When an acid reacts with a base, जब एसिड बेस के साथ रिएक्ट करता है तो एसिड में जो हाइड्रोजन आयंस होते हैं वो combines with the hydroxide ions of base. जो एसिड में हाइड्रोजन आयंस होते हैं और जो बेस में हाइड्रोक्साइड आयंस होते हैं वे दोनों कंबाइन होते हैं और वाटर बनता है। As these ions combine together and form water instead of remaining free. तो देखिए जैसे ही ये जो आयंस होते हैं हाइड्रोजन आयंस और हाइड्रोक्साइड आयंस एक दूसरे से रिएक्शन करते हैं, एक दूसरे से कंबाइन होते हैं, तो उसमें जो हाइड्रोजन आयंस और हाइड्रोक्साइड आयंस जो है वो फ्री नहीं रहते हैं। आयंस आपस में कंबाइन हो जाते हैं, फ्री नहीं रहते हैं, इसलिए दोनों ही न्यूट्रलाइज कर देते हैं एक दूसरे को। जैसे कि ये देखिए हाइड्रोक्साइड आयन है ओ एच नेगेटिव और ये है hydrogen ion positive H positive. तो ओ एच और एच ये जब मिलते हैं तो एच टू ओ बन जाता है, ये वाटर। और वाटर क्या होता है? न्यूट्रल होता है। तो इसलिए इसमें देखिए जैसे कि हमने पढ़ा है जो एसिड्स होते हैं उनका बिहेवियर एसिडिक क्यों होता है? एच आयन के कारण। और जो बेसिस होते हैं उनका बिहेवियर बेसिक क्यों होता है? ओ एच आयंस के कारण। जब ये एच आयंस और ओ एच आयंस एक दूसरे से कंबाइन हो जाते हैं तो ये इनके जो आयंस हैं वो ख़त्म हो जाते हैं और ये बन जाता है वाटर, वाटर मॉलिक्यूल बन जाता है। तो इसलिए देखिए जब एच आयंस और ओ एच आयंस न्यूट्रलाइज हो गए, ख़त्म हो गए, वाटर बन गया, तो फिर एसिडिक और बेसिक बिहेवियर भी ख़त्म हो गया। तो ये होता है न्यूट्रल, इसलिए इस प्रोसेस को Neutralization बोला जाता है। एग्जाम्पल देखते हैं। व्हेन सोडियम हाइड्रोक्साइड जो कि बेस होता है रिएक्ट्स विद हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो कि एसिड होता है। सोडियम हाइड्रोक्साइड जब हाइड्रोक्लोरिक एसिड से रिएक्शन करता है तो sodium hydroxide breaks into sodium ions and hydroxide ions. देखिए यहाँ पर ये जो सोडियम हाइड्रोक्साइड है ये सोडियम आयंस और हाइड्रोक्साइड आयंस में टूट जाता है। और जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है वो हाइड्रोजन आयंस और क्लोराइड आयंस में टूट जाता है। ये देखिए हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, ये क्लोराइड आयंस और हाइड्रोजन आयंस, इसमें लिख नहीं रखा, गलती से रह गया है, तो यहाँ पर एच आयंस और लिखेंगे हाइड्रोजन आयंस, तो ये हाइड्रोजन आयंस है, ये इसमें ब्रेक डाउन हो जाता है। Hydrogen ion and hydroxide ion combine together, hydrogen ion और हाइड्रोक्साइड आयन ये दोनों एक दूसरे से कंबाइन हो जाते हैं एंड फॉर्म वाटर, तो वाटर बन जाता है। इन दोनों का कंबाइन होने से वाटर बन जाता है। While sodium ion and chloride ion combine together and form sodium chloride, और ये जो है सोडियम और ये क्लोराइड आयन, ये दोनों मिलकर सोडियम क्लोराइड बना देते हैं। तो सोडियम क्लोराइड क्या है, ये है सॉल्ट और ये है वाटर। तो देखिए सॉल्ट भी न्यूट्रल है और वाटर भी न्यूट्रल है, तो ये प्रोसेस हुई Neutralisation, क्योंकि इसमें न्यूट्रल सॉल्यूशंस बनते हैं। तो इस तरह से आपको समझ आ गया Neutralisation क्या होता है। जब एसिड और बेस मिक्स होते हैं, रिएक्शन करते हैं, तो वो एक दूसरे के इफेक्ट को ख़त्म कर देते हैं, एक दूसरे के इफेक्ट को न्यूट्रलाइज कर देते हैं, एक दूसरे के इफेक्ट को नलीफाई कर देते हैं, तो उस प्रोसेस को बोलते हैं Neutralisation Process. और जो उन दोनों के बीच में रिएक्शन होती है उसको बोलते हैं Neutralization reaction. तो देखिए Neutralization reaction की मैंने काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ कर रखी हैं जो कि मेरे चैनल पर अपलोडेड हैं, वहाँ से आप ये एक्टिविटीज़ देख सकते हैं। अब हम चलते हैं वापस। देखिए Neutralization reaction से रिलेटेड एक्टिविटीज़ मैंने अपने चैनल पर अपलोड कर रखी हैं, वहाँ से आप Neutralization reaction या फिर Neutralization लिखकर सर्च कर सकते हैं, उससे आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। और एक इजी सी एक्टिविटी जो आप खुद भी करके देख सकते हैं, जो कि एसिड और बेस आपको घर में ही मिल जाते हैं, मैं वो बता देती हूँ आपको कि आपको लेना है एक गिलास।
ये एक बीकर में थोड़ा सा पानी लिया है और ये थोड़ा सा डिटर्जेंट पाउडर लिया है जो कि बेसिक इन नेचर होता है। ये हमने थोड़ी सी Turmeric यानी हल्दी ले ली है जो कि नेचुरल इंडिकेटर होती है, जिससे ये पता चलता है कि कोई भी सब्सटेंस एसिडिक है या बेसिक है। अब ये पता कैसे चलता है? जब भी हल्दी के पानी में हम कोई भी बेस डालते हैं तो इसका रंग लाल हो जाता है। यहाँ पर डिटर्जेंट बेस है इसलिए हल्दी के साथ डालने पर इसका रंग लाल हो जाता है। फिर से एसिड मिलाते हैं तो इसके इफेक्ट को खत्म कर देता है और सॉल्यूशन का रंग पहले की तरह हल्दी जैसा हो जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि नींबू का रस एसिडिक होता है और डिटर्जेंट बेसिक होता है, और जब दोनों को आपस में मिक्स किया जाता है तो ये एक दूसरे के इफेक्ट को खत्म कर देते हैं। इसे Neutralization बोला जाता है। और जिस रिएक्शन से एक दूसरे के इफेक्ट को खत्म कर देते हैं उसको Neutralization reaction बोला जाता है, और जो सॉल्यूशन बना है उसको न्यूट्रलाइज्ड सॉल्यूशन बोला जाता है।
और इसमें डालना है आपको पानी, इसमें पानी डाल लिया और इसमें आपको थोड़ी सी मिलानी है हल्दी, Turmeric. तो हम देखेंगे इसका कलर येलो हो जाता है।
जब हम पानी में हल्दी मिलाएंगे तो उसका कलर पीला हो जाता है। अब हम इसमें मिला देंगे थोड़ा सा सर्फ, जो वॉशिंग पाउडर होता है वो, कोई भी सर्फ इसमें थोड़ा सा मिला देंगे। तो वॉशिंग पाउडर जो होता है वो होता है बेसिक, वॉशिंग, वॉशिंग पाउडर होता है बेसिक। जैसे ही हम इसमें बेस मिलाते हैं तो जो ये Turmeric का पीला कलर है वो ख़त्म हो जाएगा और इसका कलर हो जाएगा रेड। अब ये रेड क्यों हुआ? क्योंकि जो Turmeric है वो इंडिकेटर है, उससे हमें पता लगता है कि कोई सब्सटेंस या कोई भी कंपाउंड एसिड है या बेस है। जब Turmeric में बेस मिलाया जाता है तो उसका कलर रेड हो जाता है। फिर अगर इसमें देखिए बेस, बेस मिलाया हमने तो बेस के इफेक्ट को ख़त्म करने के लिए हम इसमें मिलाएंगे एसिड, और एसिड हम मिला देंगे नींबू का रस, नींबू का रस इसमें हम डाल देंगे। तो जैसे ही हम एसिड इसमें ऐड करेंगे तो ये जो रेड कलर है ये डिसअपियर हो जाएगा। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि पहले इसमें बेस था, बेस के प्रभाव से, बेस के इफेक्ट से Turmeric का कलर रेड हुआ था, और जब हमने इसमें एसिड मिला दिया तो एसिड ने जो बेस है, वॉशिंग पाउडर जो बेस है, उस, उसके इफेक्ट को नलीफाई कर दिया है, उसके इफेक्ट को न्यूट्रलाइज कर दिया है, उसके इफेक्ट को ख़त्म कर दिया है, डेस्ट्रॉय कर दिया है। और फिर से जो ये रेड कलर है ये गायब हो जाता है और जो Turmeric का कलर जो येलो होता है वही हो जाता है। तो ये एग्जाम्पल है Neutralization का। और अगर दोबारा से हम इसमें थोड़ा सा वॉशिंग पाउडर फिर डाल देते हैं तो फिर दोबारा से Turmeric का Turmeric सॉल्यूशन है उसका कलर रेड हो जाता है, क्योंकि जो सॉल्ट बनता है वो बेसिक सॉल्ट बनता है। मैंने पहले बताया था कि सुटेबल अमाउंट में एसिड या बेस होना चाहिए। अगर बेस ज़्यादा है तो जो सॉल्ट बनेगा वो बेसिक सॉल्ट बनेगा, अगर एसिड ज़्यादा है तो जो सॉल्ट बनेगा वो एसिडिक सॉल्ट बनेगा। और अगर एसिड और बेस दोनों सुटेबल अमाउंट मतलब हिसाब से डाले जाएंगे तो जो सॉल्यूशन बनेगा वो या जो सॉल्ट बनेगा वो न्यूट्रल बनेगा। तो इस प्रोसेस में सॉल्ट प्लस वाटर बनते हैं और साथ-साथ इसको अगर टच करके देखेंगे, जब हम एसिड और बेस को मिलाएंगे तो इस गिलास को अगर टच करके देखेंगे तो ये गर्म फील होगा हमें, तो इसके साथ हीट भी इवॉल्व होती है। Neutralization Process में ये सब बनते हैं। तो ये आपको अच्छी तरह समझ में आ गए होंगे। You already know that acids are sour in taste and change the colour of blue litmus to red. तो हमने ये पढ़ा था कि जो एसिड्स होते हैं वो खट्टे होते हैं और ब्लू लिटमस को रेड कर देते हैं, और जो बेस होते हैं वो बीटर होते हैं, कड़वे होते हैं और रेड लिटमस को ब्लू में चेंज कर देते हैं। अब लिटमस क्या होता है? लिटमस एक इंडिकेटर होता है और Turmeric भी एक इंडिकेटर होता है, जो कि मैंने यहाँ पर बताया है आपको, जिनसे हमें पता लगता है कि कोई भी कंपाउंड एसिड है या बेस है, कोई भी सब्सटेंस एसिड है या बेस है, ये लिटमस से और Turmeric से हमें पता लग जाता है। हमें मतलब उस सब्सटेंस को चखने की ज़रूरत नहीं होती, चखकर हम नहीं देखेंगे क्योंकि सभी चीज़ों को हम चखकर थोड़ी देख सकते हैं, तो हमें चखने की ज़रूरत नहीं होती। लिटमस और Turmeric से हमें ये पता लग जाएगा कि ये सब्सटेंस एसिड है या बेस है। Have you noticed that stain of curry? कई बार हमारे सफ़ेद कपड़ों पर सब्जी का दाग लग जाता है तो वहाँ से वो पीला हो जाता है, जहाँ पर सब्जी का दाग लगेगा वहाँ से पीला हो जाता है। और जब उसके ऊपर साबुन लगाया जाता है तो वो लाल हो जाता है, रेडिश ब्राउन हो जाता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो साबुन होता है वो बेस होता है और Turmeric जो होता है वो बेस के साथ रेड कलर देता है, और सोप जो है वो बेसिक इन नेचर है, तो इसलिए जो Turmeric है उसका कलर रेड हो जाता है। जब हम इसको स्क्रब करेंगे इस स्टेन को और रगड़ कर धो देंगे तो फिर से येलो कलर उसका हो जाएगा। It turns yellow again when the cloth is washed with plenty of water. You can also use synthetic indicators such as methyl orange and phenolphthalein to test for acid and bases. देखिए यहाँ पर ये दोबारा से येलो क्यों हो जाएगा? क्योंकि इसमें से बेस तो निकल गया है और फिर दोबारा से येलो हो जाएगा बेस को हटाने के बाद। तो ये हमने पढ़ा है Neutralization. अब इसमें जो इंडिकेटर्स आए हैं बीच बीच में, लिटमस और Turmeric, और आगे देखिए सिंथेटिक इंडिकेटर्स भी आएंगे, तो ये इंडिकेटर्स एक अलग टॉपिक है। इसमें बहुत सारे इंडिकेटर्स के बारे में हम पढ़ेंगे और हम देखेंगे कि कौन से इंडिकेटर का एसिड के साथ कौन सा कलर आता है, बेस के साथ कौन सा कलर आता है। तो ये हम नेक्स्ट पार्ट में पढ़ेंगे। इस वीडियो को हम सिर्फ Neutralization पर ही ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम इंडिकेटर्स के बारे में पढ़ेंगे। बहुत सारे इंडिकेटर्स हैं जिनसे हमें ये पता लगता है कि कोई भी सब्सटेंस एसिड है या बेस है, और उनका कलर चेंज हो जाता है, किसी की खुशबू भी चेंज हो जाती है। तो इस तरह से नेक्स्ट वीडियो में हम इंडिकेटर्स के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ पर हम सिर्फ Neutralization पर ही इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये टॉपिक अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ आ गया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को शेयर करें, लाइक करें। अब हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे इंडिकेटर्स। Thanks for watching.